हाय फ्रेंड्स, तो आज हम पढ़ेंगे एन Old Woman's Will. तो विल का मतलब होता है वसीयत, मतलब एक जो बूढ़ी औरत है उसने अपनी वसीयत दी है। अब देखिए उसने अपनी वसीयत में क्या लिखा है। Once there lived an old woman, she lived with her three daughters. एक बूढ़ी औरत होती है, वो अपनी तीन बच्चियों के साथ रह रही होती है। शी वॉज क्वाइट रिच, वह काफ़ी अमीर होती है और उसके पास कितने ऊँट होते हैं? 19। One day she fell ill, एक दिन वह क्या हो गई, बीमार पड़ गई। The daughters called the doctors, तो उसकी बेटियों ने क्या किया, डॉक्टर को बुलाया। The doctor tried his best but could couldn't save the women. Doctors ने काफ़ी कोशिश की लेकिन वो उस औरत को बचा नहीं पाए। After her death the daughters read what she had written in her will. अब देखो जब उसकी मृत्यु हो गई, जब वो औरत मर गई, तो उसकी जो बेटियां थी उसकी बेटियों ने उसकी वसीयत को क्या किया, पढ़ा। अब देखो उसकी वसीयत में क्या लिखा हुआ है। उसकी वसीयत में लिखा हुआ है कि my eldest daughter will get half of my camels. अब देखो उसके पास कितने कैमल्स थे, 19। तो जो सबसे बड़ी डॉटर थी उसको कितने कैमल्स मिलने हैं, वन अपॉन टू, मतलब आधे। अब देखो 19 का आधा कितना होता है, 19 का आधा होता है कितना, 9.5, मतलब 9 और आधा। लेकिन ऊँट को तो काटा नहीं जा सकता। तो अब देखिए क्या करते हैं, my second daughter will get one upon four of my camels. अब देखो इसको मिलेंगे वन अपॉन फोर और तीसरी वाली को मिलेंगे वन अपॉन फाइव। ओके, अब देखो the daughters were really puzzled. तो जो उसकी बेटियां थी वो क्या थी, काफ़ी चिंतित थी। अब वो सोच में पड़ गई कि अब करें क्या। How can I get half of 19 camels, asked the eldest daughter. तो सबसे बड़ी बेटी ने पूछा कि भाई आधे कैसे कर लेंगे 19 कैमल्स के, half of 19 is nine and half, but we can't cut the camel. लेकिन हम क्या कर सकते हैं, ऊँट को काट नहीं सकते। That's right, but what will do now, asked the third daughter. तो ऐसे ही दूसरी और तीसरी बेटी ने भी पूछा भाई अब क्या करें। Just then they saw their aunt coming. तब उन्होंने देखा कि उनकी चाची उनकी तरफ क्या, क्या कर रही है, आ रही है। तो उन्होंने उनसे पूछा भाई कि क्या है, उन्होंने पूछा कि क्या प्रॉब्लम आपको आ रही है। तो फिर उन्होंने बताया कि भाई ऐसी ऐसी बात है। शो मी the will. उन्होंने बोला कि आप मुझे उस वसीयत को दिखाओ। I have an idea. तो उन्होंने बोला कि मेरे पास क्या है, एक तरकीब है। You take my camels, so you have 20 camels, now you can divide them as your mother wanted, the aunt said. तो अब तो जो उनकी चाची थी उन्होंने क्या बोला कि भाई मेरे पास एक कैमल है तो आप उसको भी ले जाओ। तो अब आपके पास 19 थे, एक और हो जाएगा तो कितने हो जाएंगे, 20। अब देखो 20 का तो हाफ हम कर सकते हैं, 20 का हाफ देखिए कितना होता है, 10। You want half of the camels don't you, take 10 camels, she said the eldest daughter. तो उन्होंने एल्डेस्ट डॉटर को क्या बोला कि आप इसमें से 10 कैमल्स को क्या करो, ले जाओ। Take your share. The aunt told the second daughter, she took 1/4 of the camel. अब देखिए हमारे पास टोटल कितने कैमल्स थे, 20 कैमल्स। अब देखो हमारे पास ये हैं 20 कैमल्स, ठीक है। 20 के अगर हम चार चार हिस्सों में बांट लें तो कितने हो जाएंगे, 5 5 5 और 5। अब देखो जो पहली वाली जो डॉटर थे उसको तो मिल गई ये दो, ये वाले पोर्शन मिल गए उसे, ठीक हो गया। अब जो तीसरी वाली डॉटर उसे वन फोर्थ मिलना है, ये वाला टुकड़ा उसको मिलना है, तो उसको कितने मिलने हैं टोटल? पाँच कैमल्स उसको मिलने हैं। You can take one fifth of the camels, the aunt told the third daughter, she got four camels. अब देखो तीसरी वाले को कितने मिलने हैं? One upon fifth, one upon fifth. अब देखो इसी इन्हीं कैमल्स को अगर हम पांच बराबर बराबर हिस्सों में बांट लें, ठीक है, पांच बराबर बराबर हिस्सों में अगर हम बांट लें इसको, तो हमने देखा इसके चार हिस्से करे थे, one two three four, one two three four five. अब देखो अगर हम इसे पाँच पाँच हिस्सों में कितने कितने मिल जाएंगे इनको, फोर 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 और फोर। अब देखो इसमें से कितने निकल चुके हैं, जो तीसरी वाली जो लड़की है उसको क्या मिलना है, ये वाला पोर्शन मिलना है उसको, मतलब उसको कितने मिलने हैं, फोर कैमल्स उसको मिलने हैं। The daughters were very happy, they counted their camels. अब देखो सबने अपने अपने गिने, पहली वाली को दस मिले थे, दूसरी वाली को पाँच मिले थे और उसको चार मिले थे। अब टोटल देखो कितने हो गए, नाइनटीन। और, और जो एक कैमल जो बचा हुआ था वो कहाँ चला गया फिर से वापस, जो उन्होंने आंटी अपनी आंटी से लिया था वो अपनी आंटी को वापस चला गया। ओके।